ताजिकिस्तान में फंसे झारखंड के 35 मजदूर कब लौटेंगे वतन? hemant soren सरकार से लगाई थी मदद की गुहार। ताजिकिस्तान में फंसे झारखंड के 35 श्रमिक जल्द अपने वतन लौटेंगे। राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष के अनुसार पहले चरण में 22 श्रमिक झारखंड लौटाएंगे, शेष मजदूर टिकट बुकिंग के बाद आएंगे। आपको बता दें कि झारखंड के 35 मजदूर ताजिकिस्तान में फंसे हुए हैं। उन्होंने झारखंड की hemant soren सरकार और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार से अपील की है कि उनकी वतन वापसी सुरक्षित की जाए। ताजिकिस्तान में फंसे ये सभी मजदूर बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग और धनबाद जिले के रहने वाले हैं। प्रवासी मजदूरों का ये पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी कई मजदूर विदेशों में फंस चुके हैं। कंपनियों द्वारा काम कराकर पासपोर्ट जब्त कर लेने और मजदूरी नहीं देने पर मजदूरों की परेशानी बढ़ जाती है। इस बार भी झारखंड के बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग और धनबाद के प्रवासी मजदूर ताजिकिस्तान में फंसे हुए हैं। सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने वतन वापसी की गुहार लगाई है। प्रवासी मजदूरों की सुरक्षित वापसी के लिए झारखंड की hemant soren सरकार ताजिकिस्तान में भारतीय दूतावास से संपर्क किया गया था। इसके बाद इनकी वतन वापसी का राह आसान हुई है। पहले चरण में 22 मजदूर झारखंड लौटेंगे, इसके बाद शेष मजदूर आएंगे। ताजिकिस्तान में फंसे 35 प्रवासी मजदूरों ने सोशल मीडिया के माध्यम से वतन वापसी की गुहार लगाई है। मजदूरों ने मदद के लिए भारत सरकार एवं झारखंड सरकार के नाम त्राहिमाम संदेश भेजा है। सरकारों से कहा है कि जिस कंपनी में ये लोग काम कर रहे थे उसने उन्हें वेतन नहीं दिया है। सभी श्रमिकों ने कहा है कि वे दाने दाने को मोहताज हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी ताजिकिस्तान में 44 मजदूर फंस गए थे। ये लोग 4 माह पूर्व बिशुनगढ़ प्रखंड के खरना के पंचम महतो की मदद से ताजिकिस्तान गए थे।